बुद्ध की तीन शरण बताई जाती हैं, तो वो कौन सी तीन शरण हैं और उनको अपनाने से क्या फाइदे होंगे वो भी बताएं सबी को नमक कारो तीन शरण दुनिया में बहुत प्रसिद्ध हैं, बहुत मानने हैं और यह जो याचना की जाती है, याचना में जो तीन सरण मांगी जाती हैं, यह वोई तीन सरण है basically सरण का यहां भारत के अंदर यह मान के चलते हैं कि कोई किसी विक्ति की सरण में गया तो उसके आगे जाके दंडवत या पांचांग क्या बोलते हैं जाके परणाम करता है और उसने अपना सब कुछ उसको समर्पित कर दिया और उसकी सरण में चला गया बेसिकली सरन का मतलब यहां पाली के अंदर बहुत उच्छ तरका है ऐसा नहीं है कि कोई किसी के आगे आगे और आके उसी गुलामी कने लगा या उसका चेला बन गया या उसका भक्त बन गया ऐसा नहीं है सरन का मतलब है कि जब तीन सरन में जाता है व्यक्ति तो वो उसके अनुसार, सिक्षाओं के अनुसार जाता है ये बिसकली इसको अनुसरन भी बोलते है यानि कि अनुगामी होता है जो बात अच्छी और समय बताए जा जा रही है उसके साथ साथ चलना, यानि तीन सरन लेना यह जो सरन है यह व्यक्ति की सरन नहीं है यहां मैं इसपश कर दूँ कि यह जो सरन है यह सरन किसी भी हलत में व्यक्ति की सरन नहीं है अगर कोई कहता है कि बुद्ध की सरन जाना है क्योंकि पहली सरन है हम बोलते हैं बुद्धं सरनं गच्छामी यानि मैं बुद्ध की सरन मे जाता हूं इसको संसकत में या हिंदी में बोलते हैं बुद्धम सरनम गच्छामी पाली में अंग लगता है और संसकत में तो हलाकि बुद्ध ने मना किया था कि आप इसको संसकत में कनवर्ट ना करें मगर उनकी नियमों की या उनकी बाद की आविहला करके बाद के कुछ लोगों ने इसको संस्कत में बदल दिया, जो कि मना किया तो कोई करण होगा तो बुद्धम, सरणम, गच्छामी के नाम से भी ये पढ़ा जाता है और लिखा होता है और दूसरा सरण जाते हैं तो इसमें जो बुद्धम है या बुद्धम है वो व्यक्ति की सरण में नहीं नहीं जा रहे हैं बुद्ध जो उपादी है जो गुण है जो एक व्यक्ति ने गुण हासल किये उन गुणों के साथ जाते हैं यानि सरण का मतलब है उनके अनुसार जाएंगे और सीखेंगे दूसरा जो सरन है वो है धम्मंग सर्डंग अच्छामी धम्मंग सर्डंग अच्छामी धम्मंग का जो मतलब है यहां बहुत कमाल का है धम्मंग का मतलब होता है कि कोई भी चीज जो अपने प्रकृति के हिसाब से नेचर के हिसाब से काम करती है यानि जो उसक इसको एसम्यक नहीं बनाएंगे, खराब नहीं करेंगे उसको, और तीसरी जो सरन है, जो हम जाते हैं, सिक्षा जाते हैं, उसको बोलते हैं, संगं सरनं गच्छामं, यानि जो संग है, अब संग क्या है, संग जो मिला हुआ है, दोर सब से मिलके बना हुआ है संग, संग का मतल लोग हैं तो सारे सम्यक तो इसको सम्यक नहीं बोला में इसमें स्व चुपा हुआ है यह बेसिकली सम्यक संग है यानि कि positive energy वाले जो लोग है या positive energy वाले जो वहां जितने भिक्कुगर्ण है उनके इखटे होने के संग को यहां संग बोला गया है तो मैं उन ऐसे टीचर्स के ऐसे भिक्कुणों की ऐसे जानगारों की जो पॉजटे में अच्छा काम करते हैं, उनके अनुसर जाता हूं, उनसे सीखता हूं, यह तीन शरण, तीन सिक्छाय दुनिया में, सरवोपारी हैं क्योंकि यह नेचर पर बेस्ट हैं, नेचुरल हैं, इसको इसलिए त तीन शरंड बोलते हैं, तीन रात्मी पोलते हैं, और ये बड़ी बानना है, धन्यवाद. उसको ज्यान की प्रापति, सुप का अनुभब सब कुछ होता है, और आप लोग हमें इतना सारा वीडियो को पसंद कर दें, तो इसके लिए हमारा सादुवाद बोलना आप लिए बिल्कुल बनता है, आपको अगर कोई भी गौतन बुद्ध की बात को समझना है या जानना है तो आप हमारे वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिख कर बिल्कुल उससे पूछ सकते हैं, और हम वो कुशिश करेंगे कि उस बात को आप तक पहुँचाया जाए, हमारे ऐसी वीडियो को देखते रहने के लिए इस चैनल को लाइक करें, शेर करें, सब्सक्राइब करें, और गंटी का बटन दवाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि कोई भी लिटेस्ट इंफॉर्मेशन सबसे पहले आपके पास पहुचे हैं.